So good morning guys, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। छब्बीस और सत्ताईस मार्च के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स को हम इस लेक्चर में कवर करेंगे। देखो हमारा पहला प्रश्न क्या है। अभी हाल ही में आई बी ए महिला वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप में किस भारतीय ने गोल्ड मेडल जीता है? तो आंसर होगा दो है, नीतू घनघस और स्वीटी बुरा ने। पहला प्रश्न तो आपके माइंड में यह आ रहा होगा कि ये महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप का आयोजन ये कहाँ पे हुआ? ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, ये भारत में हुआ। भारत में भी कहाँ पे? नई दिल्ली में। और इसमें नीतू घनघस ने अड़तालीस किलोग्राम कैटेगरी में गोल्ड जीता। इन्होंने किसको हराया? मंगोलिया की लुत्से खान को हराया। वहीं स्वीटी बुरा ने इक्यावन किलोग्राम कैटेगरी में गोल्ड जीता है, इन्होंने चाइना की वांग लीना को हराया है। और इसी के साथ Neetu Ghanghas world boxing championship में गोल्ड जीतने वाली छठी, तो स्वीटी बुरा सातवीं भारतीय मुक्केबाज बन गई हैं। और इनसे पहले मैं आपको बता दूं, जो एम सी मैरी कॉम है वो छह बार वर्ल्ड चैंपियन रह चुकी हैं। और बॉक्सिंग की बात है तो दो तीन इंपॉर्टेंट प्रश्न बताऊंगा जो आपने दो हज़ार तेईस के करंट अफेयर्स में पढ़े हैं। जैसे कि नीतू घनघस का ही नाम ले लो, अभी B B C emerging Indian sports women of the year दो हज़ार बाईस इनको चुना गया। अभी हमने पढ़ा था महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप ये दो हज़ार तेईस वाली, इसका ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था एम सी मैरी कॉम और फरहान अख्तर को, याद है आपको? तो ये पॉइंट्स याद रखना। हम बढ़ते हैं आगे। और हाँ, अगर आप में से कोई जानना चाहे या पूछे कि कल का वीडियो यानी कि छब्बीस मार्च का वीडियो नहीं आ पाया था क्या? हाँ, नहीं आ पाया था, मैं नहीं बना सका था क्योंकि मेरी तबीयत कुछ ज़्यादा ख़राब थी। वैसे मेरी हमेशा कोशिश रहती है, या यूँ कहूँ कि ज़्यादातर टाइम तबीयत ख़राब रहती है, लेकिन फिर भी मेरी कोशिश रहती है बिना आप लोगों को एक्सक्यूज़ दिए मैं अपना लेक्चर आप लोग तक डिलीवर कर दूँ। लेकिन कल कुछ ज़्यादा ही हालत ख़राब थी, मतलब मैं अपने शरीर में कुछ भी फीलिंग नहीं कर पा रहा था। बस ये था कि सांस आ रही है और जा रही है, और दर्द में मम्मी का नाम और भगवान का नाम ही निकल रहा था। सच बता रहा हूँ आपको। वैसे एक छोटा सा क्लिप बना करके मैंने आपको इन्फॉर्म भी कर दिया था कि आप वेट ही ना करते रहो, इसलिए मैंने कहा बता दें। तो मुझे ये भी समझ में नहीं आ रहा था कि बोलना क्या है, क्योंकि दिमाग ही काम नहीं कर रहा था। वैसे तो तीन चार दिन पहले से फीवर था, तबीयत खराब थी, लेकिन मेडिक मेडिसिन लेकर के, मेडिकल से मेडिसिन लेकर के काम चल रहा था, क्योंकि राजस्थान में राइट टू हेल्थ जो बिल है उसको लेकर के डॉक्टर्स हड़ताल पर हैं, प्राइवेट बंद है, डिस्पेंसरी भी बंद थी, जो हॉस्पिटल्स हैं गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स, वहाँ पे इतनी लंबी लाइन है कि तीन तीन घंटे तक नंबर नहीं आना, तो ना मैं खड़ा रह सकता था ना बैठा रह सकता था, तो वहाँ जाने से था नहीं। तो किसी तरह से जुगाड़ करके हुआ काम, मेडिसिन कोर्स लिया, इंजेक्शन वगैरह लगेंगे। तो मतलब इतना सा ज़्यादा तो क्या डीप में जाऊँ कि इतना अभी ठीक हूँ। आप पूछोगे कितना ठीक हो गए, कि हाँ सिस्टम के सामने बैठ करके आपको लेक्चर डिलीवर कर पा रहा हूँ। दो तीन दिन में पूरी मेडिसिन वगैरह लेंगे, इंजेक्शन वगैरह लगेंगे, और गॉड ने चाहा और आपकी तो ब्लेसिंग्स हैं ही सही, तो बिल्कुल सब वापस पहले की तरह हो जाएंगे। तो आगे बढ़े उससे पहले thank you आपका, आपकी ब्लेसिंग्स के लिए। तो चलिए अभी टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, आगे बढ़ते हैं।
तो अगला प्रश्न क्या है? अभी हाल ही में वॉर एंड वुमेन नाम की बुक को किसने लिखा? तो आंसर होगा डॉक्टर एम ए हसन ने। तो डॉक्टर एम ए हसन, इन्होंने ये बुक लिखी है जिसका नाम है वॉर एंड वुमेन। इसमें नाइनटीन सेवेंटी वन के मुक्ति संग्राम के दौरान पाकिस्तानी सेना के द्वारा किए गए यौन उत्पीड़न, यातना और हत्याओं के बारे में बताया गया है इस बुक में। वॉर एंड वुमेन इसका नाम है। डॉक्टर एम ए हसन ने इसको लिखा है, यह आपको ध्यान रखना है। आपको याद है अभी श्रीमंत कोकाटे, इन्होंने एक बुक लिखी है छत्रपति शिवाजी महाराज। रचना बिष्ट रावत, इन्होंने बुक लिखी है Bipin the man behind the uniform, Bipin Rawat ji के ऊपर है। और K M Chandrasekhar, as good as my world नाम से इन्होंने बुक लिखी है, तो ये भी ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में एशियाई हॉकी महासंघ ने किस देश के हॉकी महासंघ को बेस्ट ऑर्गेनाइजर अवार्ड से सम्मानित किया? तो आंसर होगा भारत। तो अभी हॉकी इंडिया को पुरुष हॉकी विश्व कप दो हज़ार तेईस की सफल मेजबानी के लिए एशियाई हॉकी महासंघ ने सर्वश्रेष्ठ आयोजक पुरस्कार यानी कि बेस्ट ऑर्गेनाइजर अवार्ड से सम्मानित किया। आपको तो याद ही होगा अभी मेंस हॉकी वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस का आयोजन हुआ था, भारत में हुआ था। भारत में भी कहाँ पे? उड़ीसा में, उड़ीसा के बिरसा मुंडा हॉकी स्टेडियम में, जो कि भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम है। तो हमने उसका सफलतापूर्वक आयोजन किया और उसी के लिए हॉकी इंडिया को बेस्ट ऑर्गेनाइजर अवार्ड मिला है। किसने दिया? एशियाई हॉकी महासंघ ने, जिसकी स्थापना होती है नाइनटीन फिफ्टी एट में। हेडक्वार्टर कुआलालंपुर मलेशिया में है और इसके अध्यक्ष हैं फूमियो ओगुरा। अच्छा, ये जो मेंस हॉकी वर्ल्ड कप हुआ था, यहाँ से भी दो प्रश्न बनेंगे। पहला सीधा प्रश्न बन जाएगा किसने जीता? जर्मनी ने। और उपविजेता कौन रहा? बेल्जियम रहा। कौन सा संस्करण था, ये दूसरा प्रश्न है। तो आंसर होगा पंद्रहवां संस्करण था। अच्छा, दो तीन इंपॉर्टेंट प्रश्न और बताऊंगा, ध्यान से सुनना। एक तो अभी नेशनल आइस हॉकी चैंपियनशिप हुआ था लेह लद्दाख में, उसको जीता था I T B P ने लद्दाख स्काउट्स को हरा करके। दूसरा प्रश्न बनेगा, भारतीय पुरुष हॉकी टीम के कोच कौन बने? तो आंसर होगा क्रेग फुल्टन बने, ये साउथ अफ्रीका से हैं। एक प्रश्न ये बनेगा, अभी सीनियर महिला राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप हुई थी आंध्र प्रदेश के काकीनाडा में, आ, उसको जीता किसने? मध्य प्रदेश ने महाराष्ट्र को हरा करके। एक आपसे पूछा जाएगा, अभी रायबरेली हॉकी स्टेडियम का नाम किनके नाम पे रखा गया? रानी रामपाल के नाम पे। और एक प्रश्न ये बन जाएगा कि अभी हॉकी इंडिया ने पुरुष वर्ग का प्लेयर ऑफ the year पुरस्कार से किसे सम्मानित किया? तो आंसर होगा हार्दिक सिंह को, और महिलाओं में सविता पूनिया को। अब हॉकी से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट ट्रॉफीज एंड कप्स हैं, वो ध्यान रखना, जैसे कि अजलान शाह कप हो गया, आगा खां कप हो गया, नेहरू कप हो गया, ध्यानचंद कप हो गया, रंगास्वामी कप हो गया, सिंधिया कप हो गया और रणजीत सिंह कप हो गया। तो ये ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे।
फिर बताइए, अभी हाल ही में थानथाई पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य को किस राज्य का अठारहवां वन्यजीव अभ्यारण्य घोषित किया गया? तो आंसर होगा तमिलनाडु। तो अभी तमिलनाडु सरकार ने थानथाई पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य को राज्य का अठारहवां वन्यजीव अभ्यारण्य घोषित किया है। यह अभ्यारण्य तमिलनाडु के इरोड जिले में है। अब ध्यान देना, ये है थानथाई पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य। एक पेरियार अभ्यारण्य आप पढ़ोगे वो आपको केरल में मिलेगा, ये ध्यान रखना थोड़ा सा। बाकी मदुमलाई नेशनल पार्क आपको तमिलनाडु में ही मिलेगा। गुंडई नेशनल पार्क हो गया, अन्नामलाई नेशनल पार्क जिसे इंदिरा गांधी नेशनल पार्क भी बोलते हैं, ये तमिलनाडु में ही है। एक मुकुर्ती नेशनल पार्क भी है, ये आपको तमिलनाडु में ही मिलेगा। और दो इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के पॉइंट्स मैं आपको और बताऊंगा, जैसे कि अभी भारत का तिरपनवा टाइगर रिजर्व कौन सा बना, या यूं कह दूं कि उत्तर प्रदेश का चौथा टाइगर रिजर्व कौन सा बना, तो रानीपुर टाइगर रिजर्व बना है, ये उत्तर प्रदेश में है। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं कि अभी देश का तैंतीसवां और उत्तर प्रदेश का दूसरा एलिफेंट रिजर्व ये कौन सा बना, तो आंसर होगा तराई एलिफेंट रिजर्व। अच्छा, अगर आपसे पूछा जाए कि भारत का सबसे बड़ा और सबसे ऊंचाई पर नेशनल पार्क कौन सा है, तो हेमिस नेशनल पार्क है, ये आपको मिलेगा लद्दाख में। और सबसे छोटा क्षेत्रफल वाइज, एरिया वाइज सबसे छोटा नेशनल पार्क ये साउथ बटन नेशनल पार्क है, जो आपको मिलेगा अंडमान निकोबार में। अगला प्रश्न देखते हैं। चलिए फिर बताइए, हाल ही में किस राज्य ने मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना शुरू की है? तो आंसर होगा छत्तीसगढ़। अभी आपको याद है हमने इक्कीस मार्च को अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस के रूप में मनाया था, तो उसी के अवसर पर छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने ये मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना को शुरू किया। अब क्या होगा इस योजना में? तो इस योजना के तहत राज्य सरकार द्वारा पांच साल के भीतर दो लाख एकड़ निजी भूमि पर इमारती व औषधीय वृक्ष तैयार करने का लक्ष्य रखा गया है। और इसके लिए मतलब पौधे के रोपण के लिए किसानों को पचास प्रतिशत सब्सिडी भी दी जाएगी। इसके अलावा किसानों को तीन साल तक प्रति एकड़ दस हजार रुपये बोनस भी दिया जाएगा। तो इस योजना के माध्यम से किसानों की इनकम में भी वृद्धि होगी और जब पेड़ बड़े हो जाएंगे, कटने लायक हो जाएंगे, तो उनकी लकड़ी और उनकी छाल वगैरह को बिकवाने की जिम्मेदारी भी सरकार की ही होगी। तो यह है मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना। अच्छा, मुझे दो तीन प्रश्न के उत्तर के उत्तर और दो। अभी ऑस्ट्रेलिया के तट पर खोजा गया था दुनिया का सबसे बड़ा पौधा। अच्छा, ये तो उत्तर ही मैंने दे दिया, ऑस्ट्रेलिया। चलो दूसरा प्रश्न का उत्तर दो। दुनिया का पहला अनुवांशिक रूप से संशोधित यानी कि जेनेटिकली मॉडिफाइड रबड़ का पौधा भी कहाँ लगाया गया? तो आंसर होगा असम में। चलो ये बताओ अभी किस आई I T ने दुनिया का पहला plant based smart air purifier बनाया था? तो आंसर होगा आई I T रोपड़ ने। अब ऐसे यहाँ पे बात छत्तीसगढ़ की है तो ये रहा मैप में छत्तीसगढ़। देखो कैपिटल इसकी रायपुर है, मुख्यमंत्री आपने कहा भूपेश बघेल है और गवर्नर विश्वभूषण हरिचंद्रन।
अच्छा, एक विनोद कुमार शुक्ला का नाम आप याद रखना, ये छत्तीसगढ़ के लेखक हैं, इनका नाम न्यूज में था। अभी दो हज़ार तेईस PEN Nabokov life time achievement award इनको मिला था और ये अवार्ड पाने वाले ये भारतीय एशियाई मूल के पहले व्यक्ति हैं। और अभी सी आर पी एफ ने दो हज़ार तेईस में अपना चौरासीवां स्थापना दिवस मनाया था छत्तीसगढ़ के बस्तर में। छेर छेरा महोत्सव का आयोजन किया जाता है छत्तीसगढ़ में। मुख्यमंत्री मितान योजना शुरू की थी छत्तीसगढ़ सरकार ने। कौशल्या मातृत्व योजना यहाँ पे शुरू हुई थी जिसमें दूसरी बेटी के जन्म पे पाँच हजार रुपये दिए जाएंगे। यहाँ पे आपको इंद्रावती नेशनल पार्क मिलेगा, कांगेर घाटी नेशनल पार्क आपको यहाँ पे मिलेगा, एक गुरु घासीदास नेशनल पार्क यहाँ मिलेगा, लेमरू हाथी अभ्यारण्य यहाँ मिलेगा छत्तीसगढ़ के कोरबा में। और यहाँ का एक पंडवानी नृत्य बड़ा फेमस है और इसकी पहली महिला कलाकार का नाम पूछा जाता है, उनका नाम है तीजन बाई। और एक हरेली त्योहार ये छत्तीसगढ़ में मनाते हैं, जबकि हरेला उत्सव मनाया जाता है उत्तराखंड में। ध्यान रखना ये। बढ़ते आगे। अगला प्रश्न है, विश्व रंगमंच दिवस ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा सत्ताईस मार्च को। तो हर साल सत्ताईस मार्च को वर्ल्ड थिएटर डे के रूप में मनाया जाता है। और इस बार की थीम क्या है? Theatre and a culture of peace. अब इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन है। अब देखो सारे डेज तो मैं आज आपको रिवाइज नहीं करा पाऊंगा। अब वैसे बोलने लायक तो मैं हो गया हूं, मतलब थोड़ा सा रिकवर तो हो गया हूं, लेकिन गले में छिल जाता है ना, जैसे टॉन्सिल हो जाते हैं जब आपको पता हो किसी को, तो पानी पीते हैं खाना खाते हैं तो दर्द होता है वहां पे, तो उस तरह से लाल लाल हो रहे हैं पूरे। अब वो गोलियों की गर्मी से हो रहे हैं या किस कारण से हो रहे हैं, तो बोलने से क्या होता है, मुंह बार बार सूखता है, भूख निगलना पड़ता है या पानी पीना पड़ता है ना, तो दर्द होता है। लेकिन फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूँ कि जो जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो मैं बोलूँ। तो अभी मैं यहाँ पे डेज की शीट लगा देता हूँ, अगर आप इसको रीड करना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके रीड कर लेना। एक आध दिन में हम वापस से जो भी चीज़ें कमी रहेंगी उनको फुलफिल करेंगे। अभी हम बढ़ते हैं आगे, उम्मीद है आप थोड़ा सा समझेंगे, है ना, आप सभी समझदार हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। इसमें आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में एशियाई हॉकी फेडरेशन के एथलीट एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा सलीमा टेटे को। तो राष्ट्रीय महिला हॉकी टीम की प्लेयर हैं सलीमा टेटे, इनको अभी दो सालों के लिए भारत से एशियाई हॉकी फेडरेशन एथलीट एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया। वैसे तो एशिया से चार खिलाड़ियों को नियुक्त किया गया है, जिसमें से ये एक भारतीय हैं, तो इनका नाम आपको याद रखना है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है? इन्वेस्ट इंडिया का नया एम डी सी ई ओ किसे बनाया गया? मनमीत के नंदा को। तो अभी मनमीत के नंदा को इन्वेस्ट इंडिया के नए एम डी सी ई ओ के रूप में नियुक्त किया गया है। इन्वेस्ट इंडिया की बात करें तो ये केंद्र सरकार ने दो हज़ार नौ में वित्त मंत्रालय और व्यापार और उद्योग विभाग के अधीन इसे बनाया था। ये एक नॉन प्रॉफिटेबल ऑर्गेनाइजेशन है जिसका उद्देश्य क्या है? निवेशकों को व्यापार में भारत में प्रोत्साहित करना और उनकी सहायता करना। वैसे हमारे वाणिज्य व उद्योग मंत्री कौन है? पीयूष गोयल है। और वित्त मंत्री आप जानते ही हो निर्मला सीतारमन है।
तो मनमीत के नंदा का नाम याद रखना। बाकी अभी बी पी सी एल के सी एम डी बने थे जी Krishna Kumar, Cotton Corporation of India के सी एम डी बने ललित कुमार गुप्ता और फिक्की के महासचिव बने थे शैलेश पाठक। ये नाम भी न्यूज में थे, ध्यान रखना। बढ़ते आगे। अगला प्रश्न है, वन वर्ल्ड टी बी समिट का आयोजन ये कहाँ किया गया? तो आंसर होगा वाराणसी में। तो अभी आपको पता है चौबीस मार्च को था वर्ल्ड टी बी डे, तो उसी मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वाराणसी के रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर में वन वर्ल्ड टी बी समिट को संबोधित किया। और टी बी से संबंधित कुछ प्रश्न मैंने आपको कराए थे, जैसे कि दुनिया में टी बी को खत्म करने का लक्ष्य दो हज़ार तीस है, लेकिन भारत में दो हज़ार पच्चीस है। टी बी बैक्टीरिया से होने वाला रोग है, यानी कि जीवाणु जनित रोग है। कौन सा बैक्टीरिया? Mycobacterium tuberculosis. और इसके लिए कौन सा टीका है? बी सी जी का टीका। फुल फॉर्म क्या होती है? Bacillus Calmette Guerin. एक बार प्रश्न आया था एग्जाम में, इसके खोजकर्ताओं का नाम क्या है? तो अगर बी सी जी की फुल फॉर्म पता है तो आंसर आ जाएगा लियोन कैलमेट और कैमिली गुएरिन। कैलमेट और गुएरिन से याद रखना। और बताओ, टी बी मुक्त भारत अभियान है निक्षय मित्र, जिसके राजदूत बनी थी कौन? एम्बेसडर बनी थी दीपा मलिक नाम है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है सारे, ध्यान रखना। बढ़ते आगे। चलिए फिर बताइए, किस पड़ोसी देश ने चीन की मदद से अपना पहला पनडुब्बी बेस शुरू किया? तो आंसर होगा बांग्लादेश। तो बांग्लादेश ने अभी चाइना की मदद से अपना पहला सबमरीन बेस स्थापित किया है और इसका नाम है बी एन एस शेख हसीना। इसकी लागत कितनी है? एक पॉइंट दो एक बिलियन डॉलर। अब बात बांग्लादेश की है तो ये रहा मैप में बांग्लादेश। देखो बांग्लादेश की कैपिटल ढाका है, यहीं पे बिम्स्टेक का हेडक्वार्टर मिलेगा। करेंसी है टका। प्रधानमंत्री शेख हसीना हो गई। और अभी नए प्रेसिडेंट कौन बन गए? मोहम्मद शहाबुद्दीन। और अभी मैत्री पाइपलाइन ये किन दो देशों के बीच में बिछाई गई? भारत और बांग्लादेश के बीच में, जिसकी लंबाई है एक सौ इकतीस पॉइंट पाँच किलोमीटर। इसमें भारत से बांग्लादेश के लिए डीजल भेजा जाएगा। और याद रखना दो हज़ार चौबीस में I C C women's T twenty world cup ये बांग्लादेश में होंगे। अभी दो हज़ार तेईस वाले तो साउथ अफ्रीका में हुए थे, जिसको जिसको ऑस्ट्रेलिया ने जीत लिया साउथ अफ्रीका को हरा करके। और एक डॉक्टर महेंद्र कुमार मिश्रा का नाम याद रखना, अभी अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा पुरस्कार इन्होंने जीता है, जिसको शेख हसीना ने दिया, कहाँ पे? ढाका में। और ये भारतीय शिक्षक और सामाजिक कार्यकर्ता है डॉक्टर महेंद्र कुमार मिश्रा, और ये अवार्ड पाने वाले पहले भारतीय हैं। अच्छा, भारत के कितने राज्य हैं जो बांग्लादेश के साथ सीमा बनाते हैं? पांच राज्य हैं। और वो पांच राज्य कौन कौन से हैं वो एक ट्रिक से आपको याद करना है। और उन पांच में से सबसे ज्यादा सीमा कौन बनाता है? पश्चिम बंगाल बनाता है, ये तो आपको ध्यान रखना है। पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री कौन है? ममता बनर्जी।
तो ये उन पांच राज्यों की ट्रिक हो गई ममता बनर्जी। एम से मेघालय, ए से आसाम, फिर एम से आ जाएगा मिजोरम, टी से आ जाएगा त्रिपुरा और बनर्जी से पश्चिम बंगाल हो गया। ये पश्चिम बंगाल सबसे ज्यादा सीमा बनाता है और तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ है त्रिपुरा। और अगर पूछे कि कौन सा देश भारत के साथ सबसे ज्यादा सीमा लगाता है तो वो बांग्लादेश ही है। और बांग्लादेश और भारत के बीच में कौन कौन सी एक्सरसाइज होती है? मैनामती मैत्री एक्सरसाइज होती है, बोंगो सागर होती है, संप्रीति एक्सरसाइज होती है। तो ये ध्यान रखना। बढ़ते आगे चलो फिर बताओ, अभी हाल ही में आठ anti submarine warfare shallow water craft की श्रृंखला में दूसरा जहाज कौन सा है जिसे अभी लॉन्च किया गया? तो आंसर होगा I N S Androth. तो अभी I N S Androth को कोलकाता में लॉन्च किया गया। I N S मतलब इंडियन नेवल शिप, भारतीय नौसेना पोत। और ये आठ anti submarine warfare shallow water craft की श्रृंखला में दूसरा है। तो पहला कौन सा था? I N S Arnala, आपने पढ़ा होगा कुछ समय पहले ही अभी से लॉन्च किया गया था। बाकी I N S Androth की बात करें तो इसका जो नाम है ना, ये लक्षद्वीप द्वीप समूह में सबसे बड़े और सबसे लंबे एड्रॉथ द्वीप से लिया गया है, जिसे एड्रॉथ भी कहा जाता है। और इसका निर्माण कहाँ किया गया या किसने किया? तो Garden Reach Ship Builders and Engineers Limited के द्वारा इसका निर्माण किया गया। अच्छा, I N S Arihant की बात करें तो भारत की पहली परमाणु बैलिस्टिक मिसाइल पनडुब्बी है ये। और I N S Vikrant आप जानते ही हो, भारतीय ये भारत का पहला स्वदेशी विमान वाहक पोत है जिसका निर्माण कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड में हुआ। इसे लॉन्च किया गया था दो सितंबर दो हज़ार बाईस को। और अभी दो हज़ार तेईस का पहला भारतीय नौसेना कमांडरों का पहला सम्मेलन ये यहीं पे हुआ था, I N S Vikrant पे। अच्छा, इसी तरह से आपको याद होगा प्रोजेक्ट पचहत्तर के तहत छह पनडुब्बियां बनाई गई जो कि स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन्स है। कहां पे? मझगांव डॉक शिपयार्ड लिमिटेड में, फ्रांस की मदद से। छह की छह पनडुब्बियों का नाम याद है क्या आपको? ध्यान से सुनो। I N S Kalvari पहली थी, फिर I N S Khanderi, I N S Karanj, I N S Vela, I N S Vagir और छठी का नाम है I N S Vagsheer. ध्यान रखना। बढ़ते आगे। अगला प्रश्न है, हाल ही में चर्चा में रहा अरुधरा क्या है? तो आंसर होगा मध्यम शक्ति रडार है। एक्चुअली में अभी रक्षा मंत्रालय ने भारतीय वायुसेना की युद्ध क्षमता को बढ़ाने के लिए बेल यानी कि भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के साथ सैंतीस सौ करोड़ रुपए के दो समझौते किए। एक समझौता है मध्यम शक्ति रडार अरुधरा के लिए और दूसरा है एक सौ उनतीस D R एक सौ अठारह रडार वार्निंग रिसीवर्स के लिए। तो इन दोनों रडार सिस्टम से वायुसेना की निगरानी, पहचान और ट्रैकिंग क्षमता को बढ़ाने में मदद मिलेगी। तो अरुधरा पूछा जाए कि क्या है? मध्यम शक्ति रडार है ये। आपको पता है वीडियो के लास्ट में लास्ट डे के करंट अफेयर्स का हम रिवीजन करते हैं, उसके बाद दो हज़ार बाईस के टॉप टेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का रिवीजन करते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं, एक आध दिन हम इसको होल्ड पे रखेंगे, उसके बाद हम फिर से स्टार्ट करेंगे। अभी होमवर्क प्रश्न देखते हैं और सेशन एंड करते हैं। सेशन पसंद आया प्लीज़ लाइक ज़रूर ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ में शेयर ज़रूर कर देना। चैनल पे पहली बार है, पसंद आया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। तो कल के वीडियो में आपसे पूछा था नागरिक विमानन महानिदेशालय के अगले प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया, तो आंसर होगा विक्रम देव दत्त को। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है। बाकी क्विज बना करके अपलोड कर दिया गया, पीडीएफ भी आपको मिल जाएगा CRACK EXAM Application में, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। Thank you.